सो हेलो एवरीवन, आज बात करेंगे Rama Steel Tubes Ltd के बारे में। आज इस शेयर में अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला है। क्यों ये इतना अच्छा अपटर्न मूवमेंट दिखा रहा है, इसके पीछे की न्यूज़ भी आपको बताऊंगी और क्या ये लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से बढ़िया है या नहीं, ये भी इस वीडियो में आगे बताऊंगी। और सपोर्ट लेवल, रेजिस्टेंस लेवल भी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे आगे। फंडामेंटली कैसा है स्टॉक ये भी आगे बताते हैं। बट उससे पहले आप लोग हमारा WhatsApp group भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। यहाँ पर हमने दिया था टॉरेंट फार्मा का शेयर और आप देखेंगे इसके ऑल टारगेट डन हो चुके हैं। चलिए बात करते हैं, यहाँ पर पहले न्यूज़ की बात कर लेते हैं जो न्यूज़ आ रही है जिस कारण ये भाग रहा है। एक्चुअली में यहाँ पर एफआईआई ने इस शेयर में इन्वेस्टमेंट किया है और सेकंड थिंग यहाँ पर क्या हुआ है, इनको, इनको ये जो कंपनी है ये अपने डिफेंस सेक्टर में भी कुछ पार्टिसिपेशन कर रहे हैं। सो अप्रूवल इनको मिल चुका है गवर्नमेंट की तरफ से। ऐसे में ये शेयर आज भाग रहा है, ठीक है, पेनी स्टॉक है। सो क्या ये लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से अच्छा रहेगा या नहीं, ये इस वीडियो में बताती हूँ मैं। तो यहाँ पर जो मुझे लग रहा है अकॉर्डिंग टू यहाँ पर जैसे प्रॉफिटेबल है कंपनी, आप देखेंगे इनकी जो सेल्स है ये वैसे तो सही नज़र आ रही है, बीच में यहाँ पर डिप रही बट फिर से यहाँ पर ठीक ठाक इनकी सेल्स नज़र आ रही है और जो खर्चे हैं, एक्सपेंसेस हैं, ये अंडर सेल्स ही नज़र आ रहे हैं। सो यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट तो इनके ठीक ठाक आ रहे हैं। जो इनका नेट प्रॉफिट है अब अभी तो सिंगल डिजिट में ही है, सिक्स सेवन एट करोड़ के अराउंड। यहाँ पर एवरेज इनका सिक्स सेवन एट करोड़ के अराउंड ही है। सो ओवरऑल देखा जाए क्वार्टरली रिजल्ट तो ये सही प्रोवाइड कर रहे हैं। एंड बैलेंस शीट भी आप देखेंगे यहाँ पर बैलेंस शीट भी सही नज़र आ रही है। रिजर्व्स इनके पहले तो 18 थे ओनली, अब यहाँ पर 181 हो गए हैं, मतलब अच्छा खासा जंप, 10 गुना आप मान सकते हैं। और बोरोइंग्स देखेंगे आप, बोरोइंग्स इन्होंने कम की है, कहाँ मतलब रिजर्व से ज़्यादा हमेशा यहाँ पर बोरोइंग्स थी, बट इस बारी मार्च 2024 में 181 रिजर्व्स पर 145 इनकी बोरोइंग्स है, मतलब कि ओवरऑल देखा जाए बोरोइंग्स इन्होंने कम की है। सो यहाँ पर बैलेंस शीट हम बोल सकते हैं इस बार इन्होंने बैलेंस शीट बैलेंस की है, सही यहाँ पर बैलेंस शीट इनकी नज़र आ रही है। आगे मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करूं, यहाँ पर आप देखेंगे प्रमोटर्स के पास मेजॉरिटी ऑफ the stake है। यहाँ पर देखेंगे आप 56% जून 2024 में प्रमोटर्स के पास है, मतलब मेजॉरिटी प्रमोटर्स के पास है। पेनी स्टॉक में कई बार ये होता है कि ऑपरेटर गेम चलने के पॉसिबिलिटी रहती है, बट यहाँ पर नहीं चलेगा क्योंकि majority of the stake promoters के पास है और एफआईआई इंटरेस्टेड है इस शेयर में। सो यहाँ पर होल्डिंग में भी इन्होंने बढ़ाई होगी, अभी शो नहीं हो रहा है क्योंकि अगस्त क्वार्टर में या सितंबर क्वार्टर में आप कहेंगे सितंबर में इन्होंने होल्डिंग बढ़ाई है, तो यहाँ पर अक्टूबर क्वार्टर में यहाँ पर ये आपको देखने को मिलेगा। डीआईआई ने होल्डिंग बढ़ाई है, बाकी पब्लिक के पास 43 परसेंट स्टेक है। सो ओवरऑल देखा जाए यहाँ पर प्रमोटर्स की होल्डिंग बढ़िया है, सो शेयर होल्डिंग पैटर्न इनका बढ़िया नज़र आ रहा है। चलिए हम बात करते हैं क्या इसका support level and resistance level निकल कर आ रहा है फॉर शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव। अगर यहाँ पर ये 11.70 रुपीज़ के अबाउ क्लोजिंग देता है on daily time frame 11.70 rupees के अबाउ, तो तब हम बोल सकते हैं एक ब्रेकआउट इसमें पॉसिबल है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये बार बार ये रेजिस्टेंस टच करके डाउन आ जा रहा है। तो अभी अगर ये वैसे तो अच्छा खासा मूवमेंट दिखाई रहा है, अगर आज ही क्लोजिंग दे देता है तब हम बोल सकते हैं कुछ हफ्तों बाद यहाँ पर ये आपको 12.30 का टारगेट दिखा सकता है ये पेनी स्टॉक, ठीक है। वैसे बेटर रहता है पेनी स्टॉक में आप लोग लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से बाय का सोचिए, शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से या मिड टर्म पर्सपेक्टिव से कहना टफ है, क्योंकि क्या होता है कि अभी न्यूज़ के चलते ये अप जा रहा है, बट क्या पता यहाँ पर फिर न्यूज़ का इम्पैक्ट इतना नहीं रहता, कुछ टाइम तक ही रहता है, फिर ये डाउन भी आ सकता है। सो पेनी स्टॉक के लिए बेटर रहता है आप लोग लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के हिसाब से कुछ क्वांटिटी होल्ड करने का सोच सकते हैं, शॉर्ट टर्म में इतना पैसा नहीं बनता। बाकी यहाँ पे अगर ये 12.3035 के अबाउ सस्टेन करता है सो 13 रुपीज़ तक जाता हुआ दिख सकता है Rama Steel, और सपोर्ट लेवल इसका 10 रुपीज़ के अराउंड नज़र आ रहा है। सो आप लोग अपने ओन रिस्क में इस शेयर में फ्रेश एंट्री का सोच सकते हैं, या जिनके पास ये शेयर है सो होल्ड करने का आप लोग सोच सकते हैं। आई होप आप लोगों को वीडियो समझ आई होगी, पसंद आई होगी। So thanks for watching.